इसकी एक छोटी सी कंट्री है जहां करीब साथ मिलियन लोग रहते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात देखने की ये है वहां की जो जो जोग्रफिकल लोकेशन है जहां एक साइड मेडिटरेनियन सी, एक तरफ सिरिया, और साउथ में इस्रेल We are talking about Lebanon because the recent history of this country has striking resemblance to what is happening to भारत और उन सब इंडिकेटर से हम ये conclude कर सकते हैं कि जो लेबनान के साथ हुआ, वही भारत के साथ होने वाला है आप सोचेंगे कि क्या हुआ है वाई ऐसा वो तो मैं डीटेल में बताऊंगा ही पर ये जान लीजिए कि it's very bad, very bad तो अगर आप ये सोच के बेटे हैं कि जैसा चलता आया है वैसा ही चलेगा और आपके बच्चों का future सुरक्षित है उस देश में तो जाग जाओ, इस नीन से जितनी जल्दी जागोगे उतना अच्छा है If we don't wake up on time, there is nothing stopping भारत from becoming another Lebanon Welcome to new episode of Breathing History fazendo a social worker is a refugee. अनित्स सो चपन तख लेढन में मेरोनाइट Christian majority में थे Approximately 54% of the population Lebanon and Israel, these were the only two democracies in the Middle East and also the only two non-Muslim countries तो उसका जो conclusion आपको निकाला है आप निकालिये Beirut, which was also called the Paris of the East एक trade center हुआ करता था और चूंकि इस country की geographical location ऐसी थी कि Middle East के सारे refugees वहीं जाते थे तभी तो Ottoman Empire के समय में भी Lebanon Muslim majority नहीं हुआ क्योंकि Ottoman Empire से बचके सारे टाइप के Christian sects लेबनान की शरण में ही आए अराउंड 1970 जब Palestine Exodus हुआ था तो Palestine के सारे Muslim refugees वह लेबनान गए जबकि Islamic countries like Jordan and Iran इन्होंने इन refugees को लेने से मना कर दिया इस वह स्ट्रेटीजिक आपको पता चलेगा आगे बट अब यह जो सब refugees हैं वह लेबनान में सेटल हुए और फिर वहां हुआ population explosion अब इन्होंने वहां की democratic positions लेना स्टार्ट कर दिया supported by PLO and other terrorist organizations और interesting बात यह है कि यह सारी politics यह leftist banner के अंदर करते थे जबकि left या secular या communism से इनका कोई लेना देना ही नहीं और खुद को victim और helpless project किया जाता था और जो local native Christian population थी उनको aggressive rightist tag किया जाता था I hope आपको एक scary similarities दिख रही होंगी आगे और भी डरा होना है 1975 आते आते मुस्लिम population हो गई थी 44% तब यहां civil war start हो गया इस time Christian population थी 54% let me keep this number on the screen right here civil war खतम हुआ 1990 में और तब Muslim population हो गई थी 54% और Christian population थी 40% इसका कारण था internal population explosion पडोसी देशों से illegal infiltration और Christians का mass genocide 1991 तक लेबिनान में democracy पूरी धरा खतम हो गई थी और Hejbullah, Hamas और PLO जैसे terrorist organizations वहां से अपना काम करने लगे थे सिरिफ 15 साल लगे लेबिनान को एक flourishing democracy से terrorist organizations का training camp बनाने में अब इससे भारत का क्या लेना देना है वो देखते हैं और वो समझने के लिए अगर मैं आपको कुछ चार striking similarities ही बता दूँ जो वहां के local Christians ने किया था और हम कर रहे हैं आज भारत में तो आप खुद ही समझ जाएंगे कि भारत में आने वाले समय में क्या हो सकता है सब्सक्राइन और जॉर्डन से refugees आ रहे थे लीगल और एल्लीगल दोनों वहने बोला अरे बिचारे refugees हैं शेल्टर चाहिए humanitarian grounds पर आने दिया कुछ गलत नहीं किया उपर उपर को और यह तो एक लंगर जैसा डाला था इससे फिर दूसरी terrorist organizations को रास्ता मिला अंदर आने का बस ऐसे करते करते पूरी डिमोग्रफी चेंज होगी कंट्री के अंदर और बाहर दोनों तलफ से attack होने लगी और यह exactly भारत में भी हो रहा है कहां कहां से infiltration नहीं हो रहा है refugees आ रहे हैं असाम का population explosion देख लो या फिर यह fact कि 28 में से 8 states में already Hindu majority में नहीं है Lebanon में एक city में रहने वालों को लगता था कि यह दूसरी city में कुछ violence हो गया चुटपट इधर उदर के कुछ violent incidences हैं और internationally भी उधे कभी global Christian country से support मांगने की आद इमाग में नहीं आया कुछ कभी यह नहीं सोचा होगा कि उनकी country के against international scheming चल भी सेम भारत में भी हमको लगता है कि अरे यह riots तो डेली में हो रहे हैं यह तो बैंगलोर्म के problem है Exodus तो बंगाल में हो रहा है या कश्मीर में हुआ था यह वहां के लोगों का local issue है इस रिडिकलस की हम कितने predictable path पे चल रहे हैं हम कितने short-sighted exactly how the Christians in Lebanon reacted hence we are destined to what they were destined to unless we change our ways हम डेमोग्राफी का खेलिं समझ भाए population growth is a very important parameter जिस पे ना Lebanon के Christians ने ध्यान दिया था और ना भारत के हिंदूस द्यान दे रहे हमारा ध्यान की काई पे है हम दो हमारे दो या फिर यह सेंट्रल मिनिस्टर ने spelling mistake कर दी ट्विटर पर या फिर एक edited वीडियो सद्गुरू का जिसमें उन्होंने ऐसा क्यों बोल दिया बस इनी सब चीजों में लगे रहो इसमें और जो में मुद्धे हैं जो कल्च्रल एक्सिस्टेंशल इश्यूस हैं उनमें दिमाग मत लगाओ वहां के टेरिस्ट ग्रूप्स जैसे हेजबुल्ला को नेबर सीरिया से से इंटिनियूसली सपोर्ड मिलता था पैसा इंटेलिजेंश आम्स और जो भी रिसोर्स लगते थे उदर जॉर्डन से कंटिनियूसली इमिग्रेंट आते थे जो डेमोग्राफिकली हेल्प करते थे भारत के पास भी पागिस्तान और बांगलादेश जैसे देश है जो भारत में भी वह हो रहा और उस पे वहां की नेटिव पॉपुलेशन ने जैसा जैसा रियक्ट किया था हम भी वैसा ही रियक्ट कर रहे तो स्वाबाविक है उनके साथ जो हुआ हमारे साथ भी वह हो सकता है जैसाइड एक्सडस और एंड में डेथ ओफ डिमोक्रसी आइमे इसा लग रहा है कि कहीं न कहीं थोड़ी होप है लोग जाग रहे हैं अवेर हो रहे हैं तो गुड़ तो सी पीपल कमिंग आउट एंड सेंग तिंग्स लाइक हमको हमारे फेस्टिमस मनाना मत सिखाओ दुनिया का एक लॉता देश है जहां हिंडू मिजॉरिटी में है अग Let's make it louder. Let's make it heard. Jai Hind, Jai Bhana Comments below. Thank you for watching and see you in the next episode of Breathing History.